नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ करेले की रेसिपी। करेला तो हम कई तरीके से बनाते हैं, लेकिन आज जैसे मैं बनाऊँगी वो बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाला है। और वीडियो के अंत में मैं शेयर करूँगी आपके साथ कि करेला किन चीज़ों के साथ हमें नहीं खाना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए किन चीज़ों के साथ। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं। करेलों को ना तो हमें छीलना है और ना ही बहुत बारीक काटना है। करेलों ढाई सौ ग्राम करेले लिए हैं मैंने, इनको अच्छे से धो के सिर्फ दो हिस्सों में काट लिया है और बीजों को निकाल लिया है। अगर आपके बड़े करेले हैं तो आप चार भी कर सकते हैं। दो प्याज ली हैं मैंने और थोड़ा सा डाला है नमक, थोड़ा डालूंगी हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डालूंगी सौंफ, थोड़ा सा धनिया। अगर आप चाहते हैं कि बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं होता है कि धनिया मुंह में आए तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे हम जीरा और इसमें एक गिलास पानी डालकर कुकर बंद करके एक सीटी लगा लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा ना तो गलाना है और बहुत ना ही कच्चा रखना है, तो इसलिए सिर्फ हम इसमें एक ही सीटी लगाएंगे। सीटी आने के बाद हम इसमें प्रेशर खुद से खुलने देंगे। ये देखिए हमारे करेले तैयार हो गए हैं। ये ना तो बहुत ज़्यादा गले हैं, सब कुछ अलग है, प्याज अलग है, करेले अलग हैं और ना ही कच्चे हैं। इसी तरह से हम करेलों को पका लेंगे। क्योंकि मुझे करेलों में बिल्कुल भी कड़वापन नहीं चाहिए तो इसलिए मैं पानी को अलग कर दूंगी। अगर आप चाहते हैं कि पानी ना अलग करें तो आप जब कुकर में करेले उबालते हैं तो सिर्फ आधा ग्लास पानी ही डालें। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है और थोड़ा सा डाला है नमक। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। ये राई डाल रही हूँ मैं थोड़ी सी। इनको राई को अच्छे से चटकने के बाद मैं यहाँ पर जीरा डालूँगी और फिर डालूँगी साबुत धनिया। फिर ऐड करूँगी मैं इसमें सौंफ और थोड़ा सा करी पत्ता। अगर आप चाहते हैं सौंफ और धनिया आपके मुंह में ना आए तो आप इसको दरदरा कूट कर भी डाल सकते हैं। बस ध्यान रखना है कि ये आपको सबसे बाद में डालना है जब आप एकदम से करेले डालने वाले हो, क्योंकि अगर आप खड़ा नहीं डालोगे तो ये जलने का डर ज़्यादा रहेगा। थोड़ा सा हींग डाला है और दो हरी मिर्च को काट कर ले लिया है मैंने, इसको बीच से चीर लिया है। अभी हम इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर गैस ऑलमोस्ट बंद कर ली है, सिर्फ गरम तेल में मैं डाल रही हूँ। और थोड़ा सा डाला है मैंने मिर्च पाउडर। अभी हम फटाफट करेले को डाल देंगे। अगर आप सौंफ और धनिया कूट कर डाल रहे हैं तो जब आपने हल्दी और मिर्च डाली है उसी वक्त आपको ये मसाले भी डालने हैं। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी चीनी चीनी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा नारियल। ये लगभग दो से तीन चम्मच के बीच में मैंने लिया है। आप इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे हम नमक। नमक डालते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि हमने जब करेले को उबाला था उस वक्त भी हमने नमक ऐड की थी। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी अमचूर पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। अमचूर पाउडर फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी है करेलों में डालना। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इमली का पानी डाल सकते हो, आप नींबू डाल सकते हो या आप कच्चे आम भी काट कर डाल सकते हो। लेकिन अगर आप करेले बना रहे हो तो उसके अंदर खट्टा जाना बहुत ज़रूरी है। उसी से जो है इसका कड़वापन थोड़ा बैलेंस होता है। ये करेले हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। देखिए ना तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगा और ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। अगर आप इसका जो पानी मैंने निकाला है वो नहीं भी निकालेंगे, इसमें डाल के भी बनाएंगे तो ये तब भी बहुत टेस्टी लगेंगे। हल्का सा उसमें कड़वापन रहता है लेकिन वो बिल्कुल हल्का सा रहता है। और इस तरह बनाएंगे पानी निकाल के तो बिल्कुल भी कड़वापन रहेगा, बच्चे भी खा लेंगे इसको। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, करेले को आप कभी भी मूली के साथ, आम के साथ और पपीते के साथ मत खाइएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।